हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम chapter four of Arms Act 1959 के section 24 capital A and 24 capital B को कवर करेंगे। बाकी हमने चैप्टर 4 के सारे सेक्शन को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। जो Section 24 बात करता है किसके regarding, prohibition as to possession of notified arm in disturbed area. आप क्या कर रहे हो, पोजेशन में अपने कब्जे में रख रहे हो नोटिफाइड आर्म। ये नोटिफाइड आर्म क्या होता है ये हम इस सेक्शन के अंदर पढ़ेंगे। उसे अपने कब्जे में रख रहे हो कहाँ पर, डिस्टर्ब्ड एरिया में, ठीक है। तो उसके लिए क्या कर दिया गया है, प्रोहिबिट कर दिया गया है। अब Section 24 कैपिटल ए को ऐड किया है 1983 के अमेंडमेंट से। अब ये सेक्शन कहता है कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट सेटिस्फाइड हो जाती है कि एक्सटेंट एक्सटेंसिव क्या हो रही है, डिस्टर्बेंस हो रही है पब्लिक पीस, ट्रैंक्वालिटी और इमीडिएट डेंजर है of such a disturbance in any area and that for the prevention of offence, उस ऑफेंस को रोकने के लिए क्या कर दिया जाता है कि उस एरिया पे आप जो आप ये लेके आ रहे हो क्या है, नोटिफाइड आर्म्स अपने पोजीशन में रख रहे हो, उसको क्या कर रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोहिबिट कर रहे हैं। Use of arm in such area it is necessary और expedient so to do it may notified in official gazette. क्या करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट, ऑफिशियल गजट में नोटिफाइड कर देगी। अब हम पढ़ते हैं वो क्या क्या चीज़ें हैं ऑफिशियल गजट में नोटिफाइड करेगी। सबसे पहले पॉइंट ए बात करता है specify the limit of such area, कि कौन सा एरिया डिस्टर्ब्ड एरिया है वो क्या कर देगी, उसकी लिमिट स्पेसिफाई कर देगी सेंट्रल गवर्नमेंट। दूसरा बी पॉइंट बात कर रहा है direct that, direct that before the commencement of the period specified in the notification. Specified हम कर रहे हैं पीरियड कि भाई फॉर एग्जांपल दो महीने तक के लिए क्या है ये डिस्टर्ब एरिया कहलाया जाता है, ठीक है, फॉर एग्जांपल, ठीक है। तो जो पीरियड स्पेसिफाइड कर रही है सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में, तो यहाँ कह रहे हैं कि वो स्पेसिफाई करने से पहले which period, uh, period shall be period commencing from the date not earlier than the fourth day. आप नोटिफिकेशन के अंदर क्या कह रहे हो कि ये डिस्टर्ब्ड एरिया है फॉर टू मंथ्स, तो आप नोटिफिकेशन दे रहे हो, जब ऑफिशियल गजट के अंदर नोटिफिकेशन डाल रहे हो तो ये चार दिन से पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो चार दिन के बाद हम उस पर अप्लाई करेंगे कि वो क्या चीज़ होगी, इतना पीरियड जो आपने टाइम पीरियड बताया है उस पर वो अप्लाई होगा, चार दिन से पहले का नहीं। कि एक नॉर्मल बात है कि आज न्यू आज कोई घटना घटी, कल उसके न्यूज़पेपर में आ गया, तो हमने वो क्या करते हैं हम कि कल ये घटना घटी थी, या कोई फ्यूचर में हमें नोटि न्यूज़पेपर में बताया गया कि इस डेट को ये चीज़ होगी, तो हम वो फ्यूचर में प्रेडिक्ट करते हैं ना, ये डेट आएगी तब इस चीज़ में ये चीज़ काम होगा। उसी तरह से अगर ऑफिशियल गजट के अंदर आप टाइम पीरियड स्पेसिफाइड कर रहे हो तो चार दिन से पहले का नहीं होगा जो आपने क्या है of public, publication of notifi-, notification official gazette में आपने पब्लिक कर दिया है। अब अभी बोल रहा है every person having his in his possession In such area any arms as, जो भी आर्म्स उस पर्सन के पास है, कहाँ पहले जब हम नोटिफाइड कर रहे हैं ऑफिशियल गजट में, उससे पहले उस पर्सन के पास है, वो भी इसमें क्या होंगे, कवर होंगे। Every person having in in his possession such area any arms of such description as may be specified in notification, जो क्या नोटिफिकेशन में स्पेसिफाई कर दिया। अब यहाँ हम बताएँगे कि ये नोटिफाइड आर्म क्या होता है। The arm so specified being thereafter in this section referred as to notified arms, कि जो इस सेक्शन के अंदर स्पेसिफाइड कर दिए गए हैं, नोटिफिकेशन में बता दिए गए हैं कि ये आर्म्स क्या कहलाए जाएँगे, नोटिफाइड आर्म्स। तो उसे हम कैसा रेफर करेंगे, उसे हम ऐसा रेफर करेंगे, उसको बोलते हैं कि अब उसे बोला क्या जाएगा, उसे क्या बोलते हैं, नोटिफाइड आर्म्स बोला जाएगा। Shall deposit the same before the possession, आपको क्या करना होगा, उसे डिपॉजिट करवा देना होगा। अगर आपके पास इस नोटिफिकेशन ऑफिशियल गजट आने से पहले आपके पोजीशन में है तो आपको क्या करना होगा, सेक्शन 24 के, सॉरी सेक्शन 21 के अकॉर्डिंग आप उसको क्या कर रहे हैं, आपको उसको डिपॉजिट करवाना होगा। And for the purpose the possession of possession by such person of any notified arm shall notwithstanding anything contained in any other provision of this act except, अब ये एक्सेप्ट किसको कर रहा है, ये एक्सेप्ट 41 सेक्शन को कर रहा है, और any other law for the time being in force from the date of publication of such notification of official gazette deemed to be have seized by to be lawful. क्या हम ये कह रहे हैं कि आपको सेक्शन 21 के थ्रू तो आपको क्या करना होगा, उसको डिपॉजिट करना होगा, ठीक है। और अगर, अ, एक्सेप्ट किसको कर दिया है, 41 को, बट अब ये कह रहा है कि भले इस लॉ में, ठीक है, इस लॉ के अंदर दिस एक्ट और अदर, अदर लॉ के अंदर आपके पास पोजीशन में वो क्या है, ये नोटिफाइड ऑफिशियल गजट में ये बोल दिया जाएगा कि आपके पोजीशन में जो भी आर्म्स है उसे हम क्या मान लिए जाएँगे, लॉफुली सीज्ड मान लिया जाएँगे कि हमने उसको लॉफुली सीज्ड कर दिया, अपने कब्जे में ले लिया है। किसने, गवर्नमेंट ने। अब इसका सी पॉइंट बात करता है declare that as from the commencement of और until the expiry of the period specified in the notification. Commencement से पहले अनटिल एक्सपायरी, कि आपने ये कोई, अ, पीरियड स्पेसिफाइड किया है उसके शुरू होने से पहले और उसके ख़त्म होने तक specified in the notification, it shall not be lawful for any person to have in his possession in such area any notified arm. कि उसके शुरू होने से पहले और उसके ख़त्म होने तक किसी भी पर्सन के पास उस डिस्टर्ब एरिया में, जो एरिया स्पेसिफाइड किया है वो उस, उस एरिया में नोटिफाइड आर्म्स नहीं होंगे।
अब डी पॉइंट बात करता है ऑथराइज के बारे में कि authorise any such officer subordinate to subordinate to central government और स्टेट गवर्नमेंट। जो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के सबॉर्डिनेट हो गए उनको क्या कर रहे हैं, ऑथराइज कर सकते हैं ऑफिसर। अब ये जो ऑफिसर आप नोटिफिकेशन ऑफिशियल गजट में ऑथराइज कर रहे हैं, ये क्या कर सकते हैं? फर्स्ट, फर्स्ट पॉइंट ये बता रहा है कि ये सर्च कर सकते हैं और सेकंड पॉइंट बता रहा है कि सीज कर सकते हैं। अब सर्च क्या कर सकते हैं? Search any time during the period specified in notification any person. आप किसी पर्सन को कर सकते हो passing through any premises, animal, vessel, vehicle, other conveyance. आप हर चीज़ को क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हो जो स्पेसिफाइड ड्यूरेशन दे दिया गया है टाइम पीरियड, ठीक है आपको। और आपको ऐसे उस ऑफिसर को ऐसा रीज़न टू बिलीव है कि any armed notified arm are secreted by the person, किसी पर्सन ने उसको छुपा के रखा है अपने प्रीमाइसेस में या किसी एनिमल या व्हीकल वेसल, ठीक है, तो वो उसके लिए भी क्या कर सकता है, उससे वहाँ पर भी वो क्या कर सकता है, उसको सर्च कर सकता है। अब भी सेकंड पॉइंट बात कर रहा है, फर्स्ट में तो हमने सर्च के लिए बोल दिया जो वो पर्सन ऑथराइज्ड है ऑफिसर, वो सर्च भी कर सकता है। सेकंड पॉइंट हम बात कर रहे हैं उसके सीज के रिगार्डिंग कि वो क्या कर सकता है, जो चीज़ें उसने सर्च की है उसको सीज भी कर सकता है, उसको कब्जे में भी ला सकता है, उसको जब्त कर सकता है। Seize to any at any time during the period of the specified notification any notified arm in the possession of any person in such area और डिस्कवर थ्रू अ सर्च। आपने सर्च से डिस्कवर किया है, ठीक है, कि भाई सर्च से हमने ये डिस्कवर किया कि इस पर्सन के पास कोई नोटिफाइड आर्म है, या आप क्या कर रहे हो, आप ये जो नोटिफिकेशन था उस पीरियड के टाइम पे आपने देखा कि किसी पर्सन के पास उसके पोजीशन में क्या है, नोटिफाइड आर्म है, तब भी आप सीज कर सकते हो, और सर्च करते टाइम भी आपको मिला है तब भी आप क्या कर सकते हो, उसे सीज कर सकते हो, डिटेन कर सकते हो। अब सब सेक्शन टू बात करता है the period specified in a notification issued under sub section one. जो पीरियड हम स्पेसिफाइड कर रहे हैं कि ये इस टाइम पीरियड के लिए होगा, डिस्टर्ब एरिया कहलाया जाएगा। In respect of any area shall not in the first instant, कि फर्स्ट टाइम पे, ठीक है, आप किसी एरिया को आप डिस्टर्ब एरिया बोल रहे हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगा, सॉरी सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकता है, उसे फर्स्ट टाइम के लिए नाइन्टी डेज तक उसको uh, क्या डिक्लेयर कर सकता है कि ये डिस्टर्ब एरिया है। पहले बार के लिए आप नब्बे दिन तक के लिए उसको डिस्टर्ब एरिया घोषित कर सकते हो, नब्बे दिन से ज़्यादा के लिए नहीं। बट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, but the central government में अमेंड सच नोटिफिकेशन, उस नोटिफिकेशन को अमेंड करके क्या करें, एक्सटेंड कर सकते हैं from the time to time by the any period not exceeding ninety days at any one time. कि वो टाइम टू टाइम, फॉर एग्जांपल अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने फर्स्ट टाइम तो क्या कर दिया, नब्बे दिन के लिए उसको डिक्लेयर कर दिया कि ये नोटिफ डिस्टर्ब एरिया है। अब क्या करके अमेंड करा, अमेंड करके वापस ये नब्बे दिन जैसे गए, वापस नब्बे दिन ख़त्म होने के बाद वापस क्या करके अमेंड करके वापस नब्बे दिन के लिए कर दिया। फॉर एग्जांपल ज़रूरी नहीं कि नब्बे दिन के लिए करा, कभी हो सकता है कि तीस दिन के लिए एक्सटेंड कर दिया कि तीस दिन के लिए ये डिस्टर्ब एरिया कहलाएगा, तो बाकी में किसी में बीस दिन के लिए कर दिया, चालीस दिन के, ऐसे क्या कर सकते हैं अमेंड कर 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 करके वो क्या करें पीरियड बढ़ा सकते हैं, बट एक्सीड नहीं हो सकता। कितना, नब्बे दिन से ज़्यादा के लिए वो एक्सीड नहीं हो सकता। एक सौ बीस दिन के लिए फ-, कैसे भी करके वो क्या सेंट्रल गवर्नमेंट डिक्लेयर नहीं कर सकती कि एक सौ बीस दिन के लिए ये और डिस्टर्ब एरिया कहलाएगा, नहीं। टाइम पूरा पीरियड सब बताया है कि आप उसको एक्सटेंड कर सकते हो, पर नब्बे दिन से ज़्यादा के लिए नहीं कर सकते। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं कि ये जो डिस्टर्ब एरिया जो हम एक्सटेंड करने की बात कर रहे हैं, if the opinion of a government that there is a continue in continue in such area such disturbance of a public peace tranquility as referred in subsection 1 or imminent danger thereof and that for the prevention of offence, उसके प्रिवेंशन के लिए क्या कर सकती है, टाइम पीरियड को बढ़ा सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट। अब हम सब सेक्शन थ्री की तरफ जाते हैं। सब सेक्शन थ्री बात करता है तो provision of the code of C R P C, जो सी आर पी सी के अंदर सर्च और सीजर के बारे में बात की गई है वो सेम क्या अप्लाई होगा सर्च और seizure subsection one of section twenty four capital A में भी। अब इसका सबसेक्शन फोर बात करता है for the purpose of this section arms का मतलब क्या होगा, आर्म्स के अंदर इंक्लूड हो रहा है एमुनेशन भी, और where the where the period specified in notification as originally issued under subsection one is extended under subsection two. आपने फर्स्ट सबसेक्शन वन के अंदर, अ, पीरियड स्पेसिफाइड कर दिया है, for example, uh, sixty days specified कर दिया as a, as a disturb area कि ये सिक्सटी डेज के लिए क्या होगा, अ, डिस्टर्ब एरिया होगा, पर आपने सबसेक्शन टू के अंदर क्या कर दिया, उसको एक्सटेंड कर दिया। Then in relation to such notification reference in subsection one to the period specified in the notification shall be constructed as a reference to the period so extended. जो आपने अब अमेंड कर दिया, उसमें चेंज कर दिया, तो वो कैसा माना जाएगा, the period specified in notification, कि अब वो जो अमेंडेड है वही पीरियड उसका माना जाएगा। अब हम उसको साठ दिन नहीं मानेंगे, साठ दिन ना मान के अब उसको क्या मान लेंगे, नब्बे दिन का हो गया या अस्सी दिन का हो गया, नब्बे दिन से ज़्यादा तो होना ही नहीं है, तो अस्सी दिन का हम मान सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल बीस दिन के लिए एक्सटेंड और कर दिया, तो पहले हम साठ दिन मान रहे थे, अब बीस दिन और एक्सटेंड कर दिया तो हम उसको कितना मान रहे हैं, अस्सी दिन। अब हम बात करते हैं Section 24 कैपिटल बी के लिए। हमने Section 24 कैपिटल ए के अंदर क्या बात करी थी, प्रोहिबिशन ऑफ पोजीशन के रिगार्डिंग, कि आप उसको अपने पोजीशन में नहीं रख सकते जो नोटिफाइड आर्म्स है डिस्टर्ब एरिया में। अब Section 24 capital A capital B ये भी ऐड हुआ था 1983 के अमेंडमेंट से, बट हम इसमें क्या बात कर रहे हैं कि कैरी नहीं कर सकते आप नोटिफाइड आर्म एरिया को और थ्रू पब्लिक प्लेस, कहाँ नहीं कर, कैरी कर सकते आप पब्लिक प्लेस में, कैरी, मतलब आप उसको लेके नहीं चल सकते अपने साथ में डिस्टर्ब एरिया के अंदर, ठीक है, जो क्या है प्रोहिबिटेड है, उसको हमने प्रोहिबिट कर दिया। अब सेम है, बिल्कुल सेम है जो सेक्शन 24 कैपिटल ए है और 24 कैपिटल बी में बिल्कुल सेम है। वहाँ पोजीशन के बारे में हमने बात करी थी, तो यहाँ हम क्या कह रहे हैं कि अपने साथ में लेके नहीं चल सकते आप। So the central government is satisfied there is extensive disturbance, public peace, tranquillity, imminent danger है, तो वो क्या कर सकती है, ऑफिशियल गजट में नोटिफाई कर सकती है। एक तो लिमिट जो हमने अभी भी सेम पढ़ा है, और सेकंड जहाँ हमने ये पढ़ा था कि वो उसको 4 दिन से पहले जो पीरियड नोटिफाइड के बारे में पढ़ा था पोजीशन के रिगार्डिंग में, बट सेक्शन 24 कैपिटल बिल के अंदर टाइम कितना दिया है, 2 दिन से पहले का नहीं होना चाहिए। जो आप नोटिफिकेशन में पीरियड स्पेसिफाइड कर रहे हो वो not earlier than that second day after the date of a publication, ठीक है। सेम बाकी वही बात है कि अथॉरिटी के रिगार्डिंग, तो अथॉरिटी सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाइड करेगी जिस पर्सन को सर्च के लिए और सीजर के लिए कि वो सर्च कर सकता है किसी भी पर्सन को जो पासिंग थ्रू हो गया या प्रीमाइसेस हो गया, एनिमल, वेसल, व्हीकल, ठीक है, वही सेम है। और यहाँ पर भी वही सेम बात की गई कि सीजर के रिगार्डिंग उसको सीज कर सकता है, डिटेन कर सकता है ऑफिसर। अब यहाँ पर भी वही है कि पीरियड क्या है जो सबसेक्शन 1 के अंदर हम स्पेसिफाइड कर रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट उसको क्या अमेंड करके एक्सटेंड कर सकती है, वो भी 19 डेज से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, 90 दिन से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। और सीआरपीसी के अंदर जो सर्च और सीजर के लिए बात की है वही सेम अप्लाई यहाँ पर भी होगी। अब इसके अंदर आर्म्स के अंदर एमुनेशन इंक्लूड होता है। पब्लिक प्लेस, पब्लिक प्लेस क्या होगा ये डेफिनेशन बता रहा है इसमें, means any place intended for use by और एक्सेसिबल टू और द पब्लिक और any section of the public, ठीक है। पब्लिक प्लेस कहाँ होंगे, जहाँ पर लोग होंगे, ठीक है, जिनका एक्सेस होगा वहाँ पर आने जाने का, तो वो क्या प्लेस कहलाया जाएगा, पब्लिक प्लेस कहलाया जाएगा। अब हम बात करते हैं सी पॉइंट के, where the period specified in notification. जो अभी हमने कहा था कि अगर एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो वो एज ए रेफर्ड कैसा constructed as a refer reference to the period of extended, तो उसको क्या माना जाएगा कि वो एक्सटेंडेड पीरियड ही उसका टाइम पीरियड माना जाएगा। सो, हमने सेक्शन 24 कैपिटल बी और कैपिटल ए को कंप्लीट कर लिया है। Thank you.